एक simple platform game बनाते हैं, जिसमें हमारा प्लेयर्स इन प्लेटफॉर्म्स में जंप करते हुए टॉप राइट में एप्पल तक पहुंचेगा। इस गेम में हम सीखेंगे कि कैसे हम अपने प्लेयर को लेफ़्ट राइट मूव कराएँगे, कैसे जंप कराएँगे और ग्रेविटी की कॉन्सेप्ट कि अगर वो किसी प्लेटफॉर्म पर नहीं होगा तो वो बाय डिफ़ॉल्ट नीचे गिरता रहेगा। तो ये गेम डिज़ाइन करना सीखते हैं। सबसे पहले हम एक प्लेयर की स्प्राइट जो है वो पेंट कर देते हैं। इस प्लेयर स्प्राइट को लेफ़्ट राइट मूव करना सीखते हैं। लेफ़्ट राइट मूव कराने के कई तरीके हैं। सबसे पहले इसका सूडो कोड देखते हैं कि लेफ़्ट राइट का स्मूथ मूवमेंट करने के लिए हम यहाँ पर एक तरीका यूज़ करेंगे जिसमें हम एक वेरिएबल क्रिएट करेंगे कॉल्ड एक्स स्पीड और हम, हमारा कोड कहेगा कि अगर राइट एरो प्रेस्ड है, तब हम चाहते हैं कि जो हमारा स्प्राइट है वो राइट मूव करे और इसके लिए हम एक्स स्पीड नाम के वेरिएबल की जो वैल्यू है वो plus five, positive five setup कर देंगे। और अगर लेफ़्ट एरो की प्रेस्ड होगी तो अब हम एक्स स्पीड नाम के वेरिएबल की वैल्यू माइनस फाइव कर देंगे। अगर दोनों ही कंडीशंस ट्रू नहीं है, ना राइट एरो प्रेस्ड है ना लेफ़्ट एरो प्रेस्ड है, तब हम कह देंगे कि एक्स स्पीड नाम के वेरिएबल की वैल्यू जो है वो ज़ीरो सेट हो। और फिर हम कहेंगे कि जो हमारा ये प्लेयर स्प्राइट है, इसकी जो एक्स लोकेशन है उसको हम चेंज करेंगे जो भी एक्स स्पीड नाम के वेरिएबल की वैल्यू है उससे। तो ये कोड लिखते हैं। सबसे पहले हम एक्स स्पीड नाम का एक वेरिएबल बनाते हैं जो कि केवल इस स्प्राइट के लिए ही है। और अब हम क्या कह रहे हैं कि हम इफ देन एल्स के दो कंडीशनल स्टेटमेंट्स लेके एक नेस्टेड स्टेटमेंट बनाएँगे, जिसमें हम कह रहे हैं कि इफ सेंसिंग में जाके राइट एरो की इज प्रेस्ड, तो जो ये जो हमारा एक्स स्पीड नाम का वेरिएबल है इसकी जो वैल्यू है उसको पॉजिटिव फाइव प्लस फाइव सेट कर दो। और अगर हम एक और कंडीशनल स्टेटमेंट इसके अंदर एम्बेड कर रहे हैं, सेंसिंग में जाके हम यहाँ कह रहे हैं कि अगर लेफ्ट एरो की प्रेस्ड है तो ये जो एक्स स्पीड नाम का वेरिएबल है इसकी माइनस फाइव वैल्यू सेट कर दो।
और अगर ये दोनों ही कंडीशंस ट्रू नहीं है, ना राइट एरो की प्रेस्ड है ना लेफ्ट एरो की प्रेस्ड है, तो जो एक्स स्पीड वेरिएबल है उसकी वैल्यू जीरो सेट कर दो। और हम फिर कह रहे हैं मोशन में जाके कि चेंज एक्स, यानी कि इस स्प्राइट की जो भी एक्स लोकेशन है, एक्स एक्सिस में इसकी जो भी लोकेशन है, वो वैल्यू क्या हो, जो भी एक्स स्पीड नाम के वेरिएबल की वैल्यू यहाँ पर आई है वो वैल्यू हो। तो हम वेरिएबल्स में जाके यहाँ कह रहे हैं change x by the value of the x speed variable. और फिर हम इस सबको एक फॉरएवर में डाल रहे हैं, फॉरएवर लूप में डाल रहे हैं, बिकॉज हम चाहते हैं कि ये कंडीशंस पूरे गेम में कंटिन्यूअसली चेक होती रहें। और हम इवेंट्स में जाके कह रहे हैं कि when green flag is clicked. तो हम इस अपने कोड को टेस्ट करके देखते हैं। ग्रीन फ्लैग क्लिक करके हम राइट एरो दबा रहे हैं तो हमारा स्प्राइट राइट जा रहा है और लेफ्ट दबा रहे हैं तो लेफ्ट जा रहा है। तो ये हमारा लेफ्ट राइट मूवमेंट करने का एक तरीका है। अब हम प्लेटफॉर्म गेम बनाने के लिए हम इसको जंप कराना चाहते हैं, पर हम उससे पहले एक ग्राउंड बनाएंगे। तो हम एक और स्प्राइट बना रहे हैं जो हम पेंट करेंगे, जो कि एक सिंपल सी ग्राउंड की स्प्राइट है। तो नेक्स्ट हम कोड लिखते हैं इस हमारा जो स्प्राइट है इसको जंप कराने का। तो हम यहाँ जाके कह रहे हैं कि हम जंप कराना चाहते हैं कि जब हमारी की प्रेस हो, let's say up arrow, conditional statement क्या बना रहे हैं, if up arrow is pressed, तो बेसिकली हम चाहते हैं कि हमारा ये जो स्प्राइट है ये वाई एक्सिस में इसकी लोकेशन चेंज हो। तब हम कह रहे हैं कि चेंज मोशन में जाके हम कह रहे हैं कि change y by some value. और अगर हम यहाँ पर अभी कहते हैं चेंज वाई बाय टेन, तो अगर मैं, अ, इसमें इसको भी मैं इवेंट में जाके कह रहा हूँ कि when green flag is clicked, और इसको हम एक, इसको भी हम एक फॉरएवर लूप में डाल रहे हैं। तो अगर मैं अब ग्रीन फ्लैग प्रेस कर रहा हूं और अप एरो दबा रहा हूं तो ये कंटिन्यूअसली ऊपर जाते जा रहा है। तो हम दो चीजें चाहते हैं कि एक ये जंप स्मूथ हो इसकी, और दूसरा एक सर्टेन वैल्यू तक ही हो। उसके बाद हम चाहते हैं कि ग्रेविटी प्ले पर आ जाए और ग्रेविटी जो है इसको नीचे खींचती रहे। तो हम यहाँ पर पहली चीज को हम ऐसे ठीक कर रहे हैं, कंट्रोल में जाके कह रहे हैं repeat a certain number of times.
तो रादर दैन कि एकदम से 10 मूव करे ये, हम चाहते हैं कि ये स्मूथली ऊपर जाए, तो हम कह रहे हैं कि repeat five times and change y by let's say two. तो अगर मैं इसको टेस्ट करता हूँ तो ये जो है ये थोड़ा स्मूथली ऊपर जाता है। और अगर हम इसकी वैल्यू बढ़ाना चाहते हैं तो हम यहाँ इसको 10 कर, कर सकते हैं और इसको अगर मैं टेस्ट करता हूँ तो ये इस तरीके से जंप करेगा। और फिर हम चाहते हैं कि जो ग्रेविटी है वो इसको वापस खींच ले। तो ग्रेविटी का क्या मतलब है कि हम चाहते हैं कि y की जो वैल्यू है, y इस एक्सिस में, इसकी वैल्यू नेगेटिव हो। तो अगर ये जो हमारा स्प्राइट है ये प्लेटफॉर्म को टच नहीं कर रहा है तो हम कह रहे हैं कि कंटिन्यूअसली ये y की वैल्यू नेगेटिवली चेंज होती रहे। तो इसके लिए हम कह रहे हैं change y by some negative value, let's say minus five, और हम सेंसिंग में जाके कह रहे हैं, हम कह रहे हैं कि इफ ये जो स्प्राइट का कलर है, if this sprite is not touching the black colour of the background, तो यहाँ हम बैक कलर, कलर सिलेक्ट करते हैं और ये कंडीशन हम नॉट की कंडीशन है, तो हम ऑपरेटर्स में जाके कह रहे हैं कि if the colour of the sprite is not touching the colour of the platform then change y by minus five, और इसको भी अब हम फॉर एवर लूप में डाल रहे हैं। तो अगर हम अब ये हमारी ग्रेविटी सेट हो गई है, तो अगर हम इसको टेस्ट करके देखते हैं तो अगर मैं इसको ऊपर रखता हूँ तो ये अपने आप कंटिन्यूसली हमारा जो स्प्राइट है ये नीचे की तरफ आएगा, और ये किस स्पीड से नीचे आए ये डिटरमिन होगा कि हम ग्रेविटी की वैल्यू कितनी रखते हैं यहाँ पर। तो अब अगर मैं टेस्ट कर रहा हूँ तो हम, हम हमारा स्प्राइट हम राइट लेफ्ट मूव करा सकते हैं, हम जंप करा सकते हैं। पर अगर यहाँ पर मैं ये जो अप का बटन है, अप एरो, इसको दबाए रखता हूँ तो ये ऊपर जा रहा है, कंटिन्यूसली ऊपर जा रहा है स्प्राइट। ये हम नहीं चाहते, हम चाहते हैं कि ये चाहे जैसे वन टाइम जमाने दबाने पे ये जंप हो रहा है, इवन अगर कंटिन्यूसली दबाया जाए तो ये फ्लाई ना करे, ये वापस नीचे आए। तो इसके लिए हम एक और कंडीशन यहाँ पे डालेंगे कि अगर हम कह रहे हैं कि अगर ये स्प्राइट ऊपर जंप करता है तो हम कंट्रोल में जाके कह रहे हैं कि रिपीट अंटिल सेंसिंग में जाके कि if this sprite is प्लेटफॉर्म का जो कलर है ब्लैक, मोशन में जाके हम कह रहे हैं change y by a negative value, let's say change y by minus five. तो ये जो हमारी स्क्रिप्ट है ये क्या कह रही है कि जब अप एरो की प्रेस होगी तो फाइव टाइम्स रिपीट करना, y की वैल्यू को टेन टाइम्स बढ़ाते रहना। पर जैसे ही स्प्राइट ऊपर इस ब्लैक को प्लेटफॉर्म को नहीं छुएगा, ऊपर जाएगा, तो कंटिन्यूअसली क्या करना, y की वैल्यू माइनस फाइव से कम करते रहना जब तक कि वो वापस बैकग्राउंड को, हमारे प्लेटफॉर्म को नहीं टच करता है। तो इसको अगर मैं टेस्ट करता हूँ तो अब अगर हम जंप करते हैं तो इवन अगर मैं ये अप एरो की दबाए रखता हूँ तो हमारा जो स्प्राइट है वो फ्लाई अवे नहीं कर रहा है, वो केवल कंटिन्यूअसली जंप कर रहा है। तो अब हमारे पास ये जो basic movement of a platformer है ये तैयार है। हम लेफ्ट राइट मूव कर सकते हैं और हम जंप कर सकते हैं और हम मूव करते हुए भी जंप कर सकते हैं। तो अब अगर हम इसमें अलग-अलग किस्म के ऑब्स्टिकल्स या जिस भी किस्म का हम प्लेटफॉर्म बनाना चाहें, platformer गेम बनाना चाहें, वो हम बना सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इस प्लेटफॉर्म गेम को थोड़ा चैलेंजिंग बनाते हैं।